हेलो दोस्तों कैसे हो आप सब दोस्तों आज किस वीडियो में मैं आपको Google के most important ranking factor के बारे में बताने जा रहा हूँ बहुत से लोग यहाँ पे blog या website तो बना लेते हैं लेकिन जब उस पे traffic लाने की बात होती है तो वो लोग traffic नहीं ला पाते हैं और जो maximum हमारा blog या website पर जो traffic आता है वो Google से ही आता है तो यहाँ पे Google के ranking factors को जानना बहुत ही ज़्यादा important है यदि आप अपने blog पर millions of traffic लाना चाहते हैं इस वीडियो को और इस Google के important ranking factors को जरूर जान लीजिए चलिए इस वीडियो को सुरू करते है गाई जगर यह वीडियो आपको पसंद आए और मेरे द्वारा इस बनाएगे वीडियो को आप like कर देते हैं तो इससे motivation मिलता है और मैं आप तक ऐसी वीडियो ला पाता हूं और वीडियो पसंद आ रहे है तो चैनल को भी subscribe कर सकते हैं आईए इस वीडियो को सुरू करते हैं यहाँ पर पहला ranking factor है वो है दोस्तो backlinks लेकिन यहाँ पर backlinks तो लोग बहुत सारे बना लेते हैं बट यहाँ पर कमी क्या रह जाती है लोग backlinks के दो major part को भूल जाते हैं पह Google उसे quality backlinks में count नहीं करेगा और दूसरा है authority यदि आप अपने backlinks को relevant website से backlinks तो ले रहे हैं बट यहाँ पर उस ब्लॉक की जो authority है वो काफी कम है यानि कि यहाँ पर authority को ध्यान देना है यानि कि Google उस पर trust करता उस ब्लॉक बर तभी आप उस backlinks को लीजिए यदि आप किसी इसना वह beneficial आपके लिए नहीं होगा दूसरा यहाँ पर ranking factors है वह है freshness जी हाँ लोग content लिखते जाते हैं लिखते जाते हैं 100 article मैंने लिख लिया लेकिन यहाँ पर मेरा article rank नहीं कर रहा है तो यहाँ पर problem यह होती है कि वह content जो लिख रहे हैं वह पुराने जमाने में जो यूटूब से पैसा कैसे कम है तो यह पूराने topics है इस पे already hundreds of thousands of posts already है तो आप इस पे content लिखेंगे तो आप कहां से rank कर पाओगे पहले से ही popular website इंस सभी topic पर rank कर रहे हैं तो आपको rank करना है तो आपको freshness देखना होगा आने वाले समय में क्या लोग पढ़ना चाहेंगे इस आ रहे हैं उसको भी आपको up to date रखना है तभी आप fresh content गूगल के सामने दिखा पाएंगे तीसरा ranking factor है search intent of user अभी देखिए माल लिचे मुझे यहाँ पे bluehost पर लॉग इन करना है तो मैं यहाँ पे bluehost लॉग इन पर बहुत सारे search volume है और यहाँ पे competition भी काफी low है लेकिन यहाँ पे bluehost में user क्या चाहता है bluehost पर लॉग इन करना चाहता है तो वहाँ पे उसका intent है लॉग इन करना ना कि यहाँ पे आप अपने article को वहाँ पे rank नहीं करवा पाएंगे यदि आप वह पढ़ना चाहता कि login कैसे किया जाता है तब यहाँ पे वह आपके article को Google यहाँ रै यहाँ पे user के intent को भी देखना होता है fourth ranking signal है वो है दोस्तों किसी particular topic पर यहाँ पे content लिखना है मालीजिए एक example दे देता हूँ मैं अपनी website का blog का यहाँ पे देखिए एक blog है मेरा the Hindi biography.in तो यहाँ पे देख सकते हैं मैं केवल biography के बारे में लिखता हूँ तो यहाँ पे मेरा एक particular niche है और biography में लिखता हूँ हिंदी में लिखता हूँ तो यहाँ पे मेरे articles ज्यादा rank करते हैं यहाँ पे इसलिए आप ranking signal के तौर पे इसे भी देख सकते हैं यदि आप particular niche पर काम कर रहे हैं तो आपकी वो website जल्दी यहाँ पे popular होगी जल्दी Google में rank करेगी पांचवा य यहाँ पे article rating बहुत ही unique कला होती है सब लोग इसे नहीं कर पाते हैं यहाँ पे माल लीजे मैं simple सा उदारण देता हूँ माल लीजे आपको article लिखना है what is SEO तो आपको केवल यह नहीं लिखना है SEO क्या है अब SEO के अंदर जो जो चीजे आती है off page, on page इसमें भी बहुत सारे य आपको जितना depth में आप लिखेंगे जितना depth में घुसेंगे article लिखने में उतनी ज्यादा आपको ranking मिलेगी जी हाँ आप article को लंबा लिखें तभी आप यहाँ पे rank कर पाएंगे छोटे article भी rank करते हैं बट उसे आप बढ़ा नहीं सकते हैं वो उतने ही words में पूरा complete हो जात most important ranking signal है वो है आपके website की speed यहाँ पे अभी जल्द ही Google ने यहाँ पे Core Wave Vitals को भी एक ranking signal के तौर पे माना है सो यहाँ पे आपके site की speed भी काफी matter करती है इसके लिए आप क्या कर सकते हैं WordPress पे हैं तो आप plugins को यूज कर सकते हैं और इस पे मैंने वीडियो भी बनाया है कि WordPress website को कैसे आप speed up कर सकते हैं सो उसका link आपको i button पे मिल जाएगा साथी साथ description में मिल जाएगा और यहाँ पे speed अगर बढ़ाना चाते हैं तो आपको focus करना होगा एक बढ़िया वेब hosting की तरफ जी हाँ वेब hosting बहुत ज्यादा matter करता है आपके site की speed को improve करने में साथवा यहाँ पे ranking factor है वो है http s protocol को use करना यदि आप ssl certificate नहीं यूज करते हैं तो यहाँ पे यह एक ranking signal है और आपकी site कहीं न कहीं इसकी वज़े से rank नहीं करेगी तो आपको ssl certificate अपने किसी भी वो blogger पे blog हो चाहे wordpress पे हो आपको ssl certificate must use करना है आठवा यहाँ पे last हमारा है वो है user experience वैसे तो यहाँ पे google के 200 ranking factor है बट यहाँ पे मैंने कुछ important ranking factors के बारे में बताया जिसमें आठवा हमारा user experience है अभी देखें user experience से आप यह समझ सकते हैं यदि आपका blog कोई visitor आता है तो उसे article पढ़ने में navigate करने में आपके article से दूसरे article पे जाने पे यदि उसे problem होगी तो यानि कि user experience खराब है theme आप जो use कर रहे हैं वो अच्छा नहीं है तो आपको user experience यानि कि website के navigation पर भी ध्यान देना होगा अच्छा और सुन्दर यहां पे design आपको बनाना होगा अपने blog का I hope यह वीडियो आपको पसंद आया होगा और यह आठो ranking factor आपको समझ में आ गया होगा इन सभी 8 ranking factor पे यदि आप काम करते हैं तो आपको millions में traffic लेने से कोई नहीं रोक पाएगा आई होप वीडियो पसंद आया होगा वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक करें और नीरे जयादो YouTube चैनल जो है इसपे बहुत सारे वीडियो आचूके हैं जाए इनहें देखिए और यदि आप चाहते हैं WordPress सीखना तो मैंने एक चैनल भी श्टार्ट किया है ब्लॉगिंग स्किल यहां पे ब्लॉगिंग स्किल आप यूटूब पे सरज कर सकते हैं और जाके उस चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं धन्यवाद